हेलो फ्रेंड्स, Akshay Gyaan के नए वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज हम फिर से दिल्ली मैट्रिक में से नया क्वेश्चन लेके आए हैं आपके लिए। देखिए, क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको दो चीज़ें बताना चाहता हूँ। पहले तो Angle of Inclination बारे, इंक्लिनेशन के बारे में और Angle of Depression के बारे में। देखिए, Angle of Inclination क्या होता है। अगर मैं आपसे बोलूँ कि ये एक छत है, ठीक है, ये एक छत है किसी घर की, और ये आप खड़े हैं यहाँ पे, और यहाँ पे खड़ी है एक लड़की। आपने इस लड़की को देखना है। देखिए, आप पहले अगर आइडियल कंडीशन की बात करूँ, आइडियल कंडीशन कैसी होगी कि आप सिर्फ सीधा देख सकते हैं। आइडियल कंडीशन में अगर आपको अपनी गर्दन ना उठानी पड़े तो सीधा सी, सिर्फ सीधा देख सकते हैं, ये आपकी आइडियल कंडीशन है। अगर आपको लड़की को देखना है तो आपको देखना ऐसे पड़ेगा, इसको ऐसे आपको थोड़ा सा सिर उठाना पड़ेगा, आँखें उठानी पड़ेंगी, ठीक है, तब आप देख पाएंगे। ये जो एंगल बनता है इन दोनों के बीच में, ये होता है हमारा Angle of Inclination कहते हैं इसे, ठीक है। और Angle of Depression की बात करूँगा, अगर ये मैं बोलूँ ये किसी घर की छत है और ये खड़े हैं आप ऊपर और नीचे जा रही है कोई लड़की, अगर आप आइडियल कंडीशन की बात करूँ आप सिर्फ सीधा दे सकते हैं। अगर आपको अपनी गर्दन ना घुमानी पड़े और आंखें ना नीचे करनी पड़े तो सिर्फ सीधा दे सकते हैं। अगर आपको इस लड़की को देखना है तो आपको देखना पड़ेगा ऐसे नीचे की ओर, तो ये जो एंगल बनेगा नीचे की ओर, इसे बोलते हैं Angle of Depression. ऊपर की ओर देखेंगे तो Angle of Inclination, नीचे की ओर देखेंगे तो Angle of Depression. एक और चीज़, चीज़ बताना चाहता हूँ, ठीक है। अगर आप देखिए, अगर ये एक छत है घर की और यहाँ पे खड़ी है एक लड़की और ये खड़े हैं आप, ठीक है। अगर दोनों की आइडियल कंडीशन की बात करूँ तो ये लड़की भी सिर्फ सीधा ही दे सकती है अगर उसको गर्दन ना घुमानी पड़े और अपना सिर या उठाना या झुकाना ना पड़े, और आपकी आइडियल कंडीशन है आप भी एकदम सीधा ही देख सकते हैं। अगर इस लड़की ने भी आपको देखना हो और आपने भी इस लड़की को देखना हो तो करना क्या पड़ेगा, इस लड़की को घुमाना पड़ेगा सिर नीचे, आंखें करनी, करने पड़ेंगी नीचे, नीचे की ओर क्या बनेगा Angle of Depression, ये बन गया। और अगर आपने इस लड़की को देखना है तो आपको आंखें करनी पड़ेंगी ऊपर, ठीक है। अगर आपको आंखें करनी पड़ेंगी ऊपर तो ये बन जाएगा आपका Angle of Inclination. देखिए एक बात याद रखें, ये बन गया मेरे पास एक जेड, जेड बन गया। Angle of Depression और Angle of Inclination देखिए हमेशा क्या होते हैं मेरे पास बरा-, बराबर होते हैं। Angle of Inclination की बात करूं, Angle of Depression की बात करूं, हमेशा एंगल दोनों क्या है मेरे पास बराबर होंगे। दो पैरेलल लाइन के बीच में ये हो जाते हैं अल्टरनेट एंगल। दो पैरेलल लाइन के बीच में ये जो एंगल बनेगा, जेड बनाना है बस आपने जेड की टेंशन लेने की, सिर्फ जेड बनाना है मेरे को। जेड बनेगा तो जो अल्टरनेट एंगल होंगे ये, ये आपस में क्या होते हैं हमेशा इक्वल होते हैं। तो Angle of Inclination और Angle of Depression क्या होते हैं हमेशा बराबर होते हैं। अब क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है मेरे पास, क्वेश्चन दे रखा है मेरे पास कि एक टावर है, उसका Angle of Depression to top and the bottom of the building are observe to be 30 degree and 60 degree respectively, the height of the building. देखिए बोला गया एक टावर है मेरे पास, देखिए पहले तो एंगल ऑफ Depression बन रहा है, एंगल ऑफ Depression बन रहा है मतलब मैं टावर के ऊपर खड़ा हूँ तो मैं नीचे की ओर देख रहा हूँ, इसका मतलब जो बिल्डिंग होगी वो टावर से क्या होगी, हमेशा छोटी होगी। पहला बोला गया है कि मेरे पास एंगल ऑफ Depression जो बन रहा है टॉप से, टॉप से बॉटम की बिल्डिंग का, टॉप से बॉटम तक का जो एंगल ऑफ Depression बन रहा है वो बन रहा है मेरे पास कितना, सिक्सटी डिग्री, बॉटम का बन रहा है सिक्सटी डिग्री। देखिए अगर मैं आइडियल कंडीशन की बात करी तो मैं सिर्फ सीधा देख सकता हूँ, ठीक, मुझे नीचे देखना है तो मुझे ये वाला एंगल बनाना पड़ेगा। तो ये जो एंगल होगा ये क्या होगा, मेरा एंगल ऑफ Depression होगा, जो कि कितना दे रखा है मेरा सिक्सटी डिग्री। और मैंने आपको बताया यहाँ पर जेड बनेगा हमेशा। देखिए ये बन गया जेड मेरे पास, ये जेड बन गया, ये एंगल और ये एंगल हमेशा क्या होता है बराबर, तो ये भी कितना आ गया मेरे पास सिक्सटी डिग्री, ठीक है। और दूसरी बात बोलिए कि angle of Depression of top, जो टॉप से एंगल ऑफ Depression कितना बन रहा है मेरे पास थर्टी डिग्री। देखिए यहाँ से मैंने आइडियल कंडीशन की बात करी एकदम सीधा देख सकता हूँ, और बिल्डिंग की टॉप तक देखूंगा तो कितना एंगल बन रहा है मेरे पास, यहाँ पे तीस डिग्री का एंगल बन रहा है। देखिए मैंने बताया यहाँ पे जेड बनेगा, ये बन गया मेरे पास एक जेड, तो ये वाला एंगल तीस डिग्री है, तो ये वाला एंगल भी कितना हो गया मेरे पास तीस डिग्री। देखिए ये जो डायग्राम है मेरे पास कंप्लीट बन गया। मैं सोल्यूशन दिखाता हूँ आपको, सोल्यूशन कैसे करें। देखिए ये देखिए यही यही वाला डायग्राम बना था हमारे पास, ये साठ डिग्री आ गया, ये मेरे पास सिक्सटी डिग्री आ गया, और पूरी की हाइट दे रखी है मेरे पास कितनी, साठ मीटर की, जो टावर है वो साठ मीटर का है। देखिए आपको सिर्फ दो डायग्राम याद करने, या तो ये वाला, दोनों, दोनों करना चाहते हैं दोनों याद कर लें, तो एक याद कर लें। अगर ये देखिए सिक्सटी होगा तो ये कितना है मेरे पास नाइन्टी डिग्री है, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास तीस डिग्री। आप एक बात याद रखें, साठ डिग्री बड़े वाला एंगल के सामने बड़ी वाली साइड क्या होगी हमेशा बड़ी होगी, जो कि अंडर रूट थ्री है, और थर्टी डिग्री छोटा एंगल है, छोटे एंगल के सामने छोटी जो साइड होगी हमेशा क्या होगी छोटी होगी। देखिए ये वाला है, दोनों याद कर सकते हैं, दोनों याद कर लें, तो एक याद कर सकते हैं, ये वाला याद कर लें, ठीक है। देखिए पहले मैंने बड़ा वाला ट्रायंगल ले लिया, ये वाला मैंने क्या बोला, साठ के सामने वाली हमेशा अंडर रूट थ्री, नीचे वाली वन, और हाइपोटेन्यूज क्या होता है हमेशा दो। मेरे पास दे के रखा है, हाइट दे रखी है, हाइट कितनी है under root three, under root three की वैल्यू दे रखी है मेरे पास साठ, मैंने एक की वैल्यू निकाल ली कितनी आ गई सिक्सटी रूट थ्री, मतलब एक की वैल्यू कितनी, ये आधार की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास सिक्सटी रूट थ्री। देखिए ये सिक्सटी रूट थ्री है तो ये भी तो सिक्सटी रूट थ्री ही होगा, तो ये भी सिक्सटी रूट थ्री। फिर मैंने थर्टी डिग्री वाला लगाया, ये वाला थर्टी डिग्री के सामने वाला एंगल एक और नीचे वाला आधार अंडर रूट थ्री, आधार अंडर रूट थ्री है, मुझे दे रख कितना रखा है sixty under root three, under root three की value sixty under root three, one की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास बीस, वन कितना मतलब हाइट की वैल्यू कितनी आ गई बीस, मतलब ये वाली जो कितनी आ गई मेरे पास बीस आ गई। अगर ये वाली बीस है पूरी साठ है तो ये वाली बची हुई कितनी होगी मेरे पास चालीस, बची वाली चालीस, तो ये भी देखिए चालीस ही है जो टावर की बिल्डिंग है, तो आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास चालीस मीटर। देखिए एंगल ऑफ Depression और एंगल ऑफ Inclination जो है ये समझ लें ध्यान से, बहुत आसान तरीके से समझाया मैंने, ठीक है। एंगल ऑफ Inclination जो होता है और एंगल ऑफ Depression जो होता है हमेशा क्या होता है मेरे पास बराबर होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कोई सुझाव देना चाहते हैं सुझाव दे सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स।